अगर आप अपने देश में कोई चेंज लाना चाहते हो तो डेफिनेटली हजारों लोग आपके अगेंस्ट कड़े होंगे क्योंकि चेंज को एकसेप्ट करने में वक्त लगता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप स्टैंड इना ले अगर आप एक पॉलिटिकल यूट्यूब चानल शुरू करते हो तो डेफिनेटली आपको एक बूस्ट मिलेगा आपको स्टैंड लेने की एक ताकत मिलेगी और उसके जरिये आप अपनी कंट्री में अपने देश में चेंज ला सकते हो कहीं पॉलिटिकल चैनल है जिसमें से एक जो फेमस चैनल है दाट इस ओन वाई धुरू राटी अपने चैनल पर इस तरीके से वीडियो बना सकते हो फोर एक्जांपल वाई तो वोट शुड वोटिंग भी मेड कंपल्सरी कॉंग्रेस पार्टी या कोई भी पार्टी का मैनिफैस्टो, मोधी गवर्मेंट का बैक्राउंड, मोधी गवर्मेंट ने क्या-क्या चेंजेस लाए है अपनी कंट्री में ऐसे कही सारे वीडियो आप बना सकते हो और यूट्स को मोटिवेट और इंस्पायर कर सकते हो इन फैक्ट ओवर दा टाइम आपके चैनल पर आप कही सारे पॉलिटिकल लीडर्स की इंटव्यू ले सकते हो जैसे जैसे आपका चैनल ग्रो करते जाए अगर आपको अपने चैनल को एक next level पर लेकर जाना है तो definitely आपको कोई ना कोई चीज के लिए stand लेना होगा तभी जाकर आपका चैनल एक next level पर पलेगी आपको और आपने वीवर्स को convince करना होगा तभी जाकर आप एक अलग लेवल पर पहुच पाओगे अब आपको यह समझ आ गया है कि किस तरीके से कौनसे वीडियो आपको बनाने है अपने पॉलिटिकल यूट्यूब चानल पर अब हम यह देखते हैं कि क्या बेसिक रिक्वाइर्मेंट्स है अगर आपको एक पॉलिटिकल यूट्यूब चानल शुरू करना है तो सबसे पहली जो रिक्वाइर्मेंट है वो है कि आपको बेसिक पॉलिटिकल नॉलेज होनी चाहिए और डेफिनिटली ओर टाइम जाकर आपकी पॉलिटिकल नॉलेज भी ग्रो करते जाएगी और अनायन्स करते जाएगी सेकेंड जो चीज है जिसके आपको जरुवत पड़ेगी वो है एक कामेरा और स्टाइड स्टाइड की आपको जरुवत पड़ेगी ताकि आप क्वालिटी वीडियोस बनाए, स्टेबल वीडियोस बनाए अब यह तो समझ गया, what are the basic requirements to start a political YouTube channel लेकिन हम किस तरीके से एक YouTube channel को create करें, किस तरीके से उसे monetize करें उसको लेकर मैंने in detail एक वीडियो बनाए है उसकी link description में आप आजाकर उस वीडियो को देख सकते हो